हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पुनः अपने YouTube channel Gargi coaching centre पर आप लोग का स्वागत करते हैं और आज के टॉपिक्स में आप लोग को प्रश्नावली 1.3 पढ़ाएंगे, जो कि पहले से भी कुछ सवाल प्रश्नावली 1.1 और 1.2 के अच्छी तरह से क्लियर किए गए हैं और उसको अपलोड भी कर दिए गए हैं। और इससे पहले आप लोग को ट्रिग्नोमेट्री भी पढ़ा दिया गया है, तो हो सके तो आप लोग उसको भी देख लीजिएगा। और यदि हमारा पढ़ाया हुआ तरीका आप लोग को अच्छा लगता है तो उससे आप लोग क्या करेंगे कि अपने फ्रेंड और अपने साथ में पढ़ने वाले सभी लोगों को शेयर करेंगे। और इसको अच्छी तरह से यदि न समझ में आए तो आप लोग वीडियो को कम से कम एक बार और देख लेते हैं तो आप लोग को और बेटर तरीके से समझ में आएगा। तो चलते हैं अपने टॉपिक्स पर, प्रश्नावली 1.3। और ये जो प्रश्नावली 1.3 का जो सवाल पढ़ाया जाएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पेपर में आने का इसका पूरा चांस है। ये आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होता है, VVI question इसमें से होते हैं। प्रश्नावली 1.3 का जो सवाल होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, पेपर में आने का पूरा चांस होता है, 100% चांस होता है, आना ही आना है। और ये जो सवाल जो हम तरीका बताएंगे, एक ही तरीका से प्रश्नावली 1.3 के सभी सवाल धाराशायी हो जाएंगे, सभी सवाल अच्छी तरह से क्लियर हो जाएंगे। और यह तरीका पूरे यूट्यूब पर कोई नहीं पढ़ाया अभी तक, और ऑफलाइन में भी देखें कि कोई नहीं पढ़ाया, लेकिन यह तरीका केवल आप लोग के लिए ही बनाया गया है कि आप लोग को कोई प्रॉब्लम न आए। तो चलते हैं उस तरीका पर और ध्यान से समझिएगा, क्योंकि प्रश्नावली 1.3 का पूरा का पूरा सवाल उसी एक तरीका पर आप लोग का धाराशायी हो जाएगा, पूरा का पूरा अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा। तो चलते हैं, पहला सवाल लगाते हैं और इसी सवाल पर इस दूसरा सवाल को और तीसरे सवाल में भी तीन या चार सवाल हैं, तो उन सभी सवाल को कैसे क्लियर करते हैं समझिएगा। थोड़ा थोड़ा बस परिवर्तन होगा, लेकिन उसको समझने से पहले थोड़ा सा एक पॉइंट समझ लीजिए। जैसे मान लेते हैं कि यह जो संख्या आपका 4 है और यहाँ कड़ी में 3 है, अलग अलग संख्या है, तो यह जो संख्या है परिमेय संख्या है, आपको बताया गया था परिमेय और अपरिमेय के बारे में अच्छी तरह से आपको बताया गया। और करड़ी की संख्याएं जिनका वर्गमूल पूर्ण संख्या हो, यदि वर्गमूल पूर्ण संख्या आ जाएगा तो परिमेय में चला जाएगा। और यदि वर्गमूल दशमलव में जाने लगे, यदि कोई संख्या करड़ी में हो और उसका वर्गमूल दशमलव में जाने लगे तो वह आपका अपरिमेय संख्या होता है, क्योंकि इसका जो है वर्गमूल निकालेंगे तो आपका आएगा 1.7321 डॉट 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 अनंत तक जाएगा। यदि कोई संख्या करड़ी में हो और उसका वर्गमूल निकाला जाए और वो दशमलव में जाने लगे तो इसका मतलब वह क्या होता है, आपका अपरिमेय संख्या होता है। और यदि कोई संख्या आपका p/q के रूप में हो तो इसको भी हम देखिए इसके बटा में 1 लिख सकते हैं। यदि p बटा q के रूप में हो तो ऐसी संख्याओं को परिमेय संख्या कहते हैं।
जैसे यहाँ पर 4 लिखे थे बटा 1 लिख सकते हैं। और यह ध्यान दें कि 4 और 1 दोनों के दोनों पूर्ण संख्या होनी चाहिए। पूर्ण संख्या मतलब दशमलव में नहीं होने चाहिए, दोनों के दोनों पूर्ण संख्या होनी चाहिए और इन दोनों का मस 1 होना चाहिए, तब वास्तव में वह परिमेय संख्या होता है। और यदि मस 1 नहीं है तो भी परिमेय संख्या है, लेकिन वह परिमेय संख्या का स्टैंडर्ड या मानक रूप नहीं होता है। परिमेय संख्या का स्टैंडर्ड या मानक रूप तभी होगा जब अंश और हर दोनों का मौसम मतलब HCF 1 होगा। तो उम्मीद है कि आप लोग को परिमेय संख्या समझ में आ गया होगा। तो यह 4 क्या है परिमेय संख्या और यह कड़ी 3 क्या है अपरिमेय संख्या। लेकिन जब इन दोनों को एक साथ कनेक्ट कर दें, चाहे जोड़ दें, चाहे घटा दें, चाहे गुणा कर दें, चाहे आपका भाग कर दें, तो यह चारों के चारों क्या हो जाते हैं, अपरिमेय हो जाएंगे। यह चारों के चारों आपके अपरिमेय में माने जाएंगे। यदि ऐसे है तो यह परिमेय है और ऐसे है तो अपरिमेय। लेकिन जब यह परिमेय और अपरिमेय को जोड़ा जाए, चाहे घटाया जाए, चाहे गुणा किया जाए, चाहे भाग किया जाए, चाहे रिजल्ट जो प्राप्त होगा, जो परिणाम प्राप्त होगा, वह अपरिमेय संख्या ही प्राप्त होगा। इसी कॉन्सेप्ट का प्रयोग करके हम एक ही तरीके से पूरा का पूरा सवाल प्रश्नावली 1.3 का धाराशायी कर देंगे। तो आराम से चलते हैं अपने सवाल पर और आप लोग बहुत ही स्थायी तरीके से देखिएगा। तो इसको थोड़ा सा इरेज करते हैं, इरेज करने के बाद आप लोग को सवाल पर ले चलते हैं। और यह तरीका पूरे यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगा कि एक ही तरीका तो मिल जाएगा, लेकिन उसी तरीका का प्रयोग करते हुए पूरा का पूरा सवाल नहीं लगा पाएंगे। तो देखते हैं प्रश्नावली 1.3 सिद्ध कीजिए कड़ी 5 एक अपरिमेय संख्या है। तो कैसे सिद्ध करेंगे? तो पहला क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं। हमको सिद्ध करना है कि सिद्ध कीजिए कड़ी 5 एक अपरिमेय संख्या। वास्तव में यह अपरिमेय संख्या होता है कड़ी 5, क्योंकि इसका वर्गमूल दशमलव में जाने लगेगा और यह अनंत तक जाएगा, पूरा का पूरा डिवाइड नहीं होगा। तो इसका मतलब यह अपरिमेय संख्या तो है, लेकिन हमको सिद्ध करना है। तो देखिए कैसे सिद्ध करेंगे। तो हम इसको अपरिमेय न सिद्ध करके हम इसको परिमेय मान लेते हैं। मान लेते हैं कि यह अपरिमेय नहीं है, क्या है, यह परिमेय है। और जब परिमेय मान लेंगे, अब मानने के बाद जो हमारा माना गया कथन यदि उसको किसी तरह गलत साबित कर दें तो इसका वो परिमेय न होकर अपरिमेय हो जाएगा। तो यही कॉन्सेप्ट लेके चलेंगे। तो मान लेते हैं कि माना करड़ी में 5 एक अपरिमेय संख्या है, माना करड़ी में 5 1 एक परिमेय संख्या है। हमको सिद्ध करना है अपरिमेय। तो देखिए कैसे सिद्ध करेंगे। माना करड़ी में 5 एक परिमेय संख्या है। जब परिमेय संख्या है तो इसे हम p बटा q के रूप में लिख सकते हैं, क्योंकि सभी परिमेय संख्याओं को p by q के रूप में लिखा जा सकता है, मतलब अंश और हर के रूप में लिखा जा सकता है। तो माना कड़ी 5 एक परिमेय संख्या है जिसे p by q के रूप में लिख सकते हैं, जिसे p by q के रूप में के रूप में लिख सकते हैं, इसे p by Q के रूप में लिख सकते हैं, जहां p और q, जहां p और q सह अभाज्य संख्या है, जहां p और q सह अभाज्य संख्या है, सह अभाज्य संख्या है। अब सह अभाज्य का मतलब कि p और q का मौसा एक होगा, अर्थात p और q दोनों का केवल एक ही उभयनिष्ठ गुणनखंड होगा, वो भी एक होगा, इसके अलावा कोई और गुणनखंड नहीं होगा, तभी यह p और q सह अभाज्य होगा। और जब सह अभाज्य होगा तभी वह परिमेय संख्या माना जाता है। और हम कड़ी में 5 को परिमेय माने हैं तो इसे p बटा q के रूप में लिख सकते हैं, और जहां p और q क्या है, सह अभाज्य संख्या है, इसलिए जब यह सह अभाज्य संख्या है p by Q के रूप में लिख सकते हैं तो लिखिए करड़ी में 5 बराबर p by Q और दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे, दोनों पक्षों का स्क्वायर करने पर या वर्ग करने पर, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, तो देखिए दोनों पक्षों का वर्ग इसका वर्ग करेंगे तो 5 आ जाएगा और इसका वर्ग करेंगे तो पी स्क्वायर बटा क्यू स्क्वायर हो जाएगा। ठीक, अब इसका इधर गुणा कर देते हैं तो हो जाएगा 5, या ऐसा करते हैं कि इसको इस साइड में और इसको इस साइड में कर देते हैं तो हो जाएगा क्यू स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर बटा के 5 हो जाएगा। अब P और Q ये दोनों के दोनों पूर्णांक संख्या भी होते हैं, मतलब दशमलव वाला संख्या नहीं होता है। इसका मतलब कि यहाँ पर P जो है पी स्क्वायर में 5 का भागा दिया जा रहा था, क्या आ रहा है, क्यू स्क्वायर आ रहा है। इसका मतलब क्यू स्क्वायर क्या है, पूर्णांक है। तो पूर्णांक कब आता है, जब इसका मतलब कि यह पूरा का पूरा 5 से विभाजित होगा तभी पूर्णांक आएगा। तो इसलिए लिखेंगे चूंकि 5 जो है पी स्क्वायर को विभाजित करता है, क्योंकि विभाजित क्यों कर रहा है, क्योंकि P और Q दोनों पूर्णांक है, यहाँ पूर्णांक रिजल्ट आ रहा है। तो पूर्णांक तभी आएगा जब यह पूरा का पूरा इसको विभाजित कर देगा तभी आ सकता है। तो 5 पी स्क्वायर को विभाजित करता है, 5 पी स्क्वायर को विभाजित करता है, इसलिए 5 पी को भी विभाजित करेगा। जब पी स्क्वायर को उसके वर्ग को विभाजित कर रहा है तो उसके उस संख्या को भी विभाजित करेगा। जैसे मान लीजिए यहाँ को आपका 4 है, 4 का वर्ग है, 4 का वर्ग मतलब कितना था 16, 16 में जब 2 का भागा दिया तो 2 8 16, 8 बार में कट जा रहा पूरा पूरा। तो यहाँ जो 4 है वो भी 2 से कटेगा, 2 2 4। जब कोई संख्या का स्क्वायर यदि किसी संख्या से कट जा रहा है तो वह संख्या भी उस संख्या से कट जाएगा। तो वही है, 5 पी स्क्वायर को विभाजित कर रहा है, 5 जो है पी स्क्वायर को विभाजित कर रहा है, तो इसलिए 5 पी को भी विभाजित करेगा, 5 पी को भी विभाजित करेगा, मतलब काटेगा, उसको विभाजित करेगा। ठीक, अब यहाँ से हो गया। अब पुनः मानेंगे, जब यह 5p को विभाजित करेगा तो इसका मतलब p के गुणनखंड में 5 जरूर होगा। जब p का मल्टीप्लाई किया जाएगा, मतलब गुणनखंड किया जाएगा, तो उसके गुणनखंड में 5 अवश्य होगा। तो इसीलिए p का मान मानेंगे, माना p बराबर 5 कुछ लगा दीजिएगा, 5m मान लेंगे। तो माना p बराबर 5m रखने पर, तो 5m रखेंगे और साथ में स्क्वायर भी है और इसी इक्वेशन में रखेंगे समीकरण 1 में। माना p बराबर 5m रखने पर कहाँ, समीकरण 1 में, कहाँ रखेंगे, समीकरण 1 में रखेंगे। समीकरण 1 में रखने पर, या सीधे यहाँ पर लिखते हैं, माना p बराबर 5m समीकरण 1 में रखने पर, समीकरण 1 में रखने पर, तो देखिएगा रखते हैं किसमें, समीकरण 1 में, तो q square उसी तरह रहेगा। अब p के जब क्या रखेंगे, 5m रखेंगे, तो 5m का मतलब 5 का स्क्वायर कितना होगा 25, और m का स्क्वायर कितना होगा m square, तो 25m square बटा के 5, और इसको डिवाइड कर देंगे तो 5 इससे कट जाएगा, तो हो जाएगा q square, और इस 5 को जो यहाँ पर है इसको इधर भेज दीजिए, तो यहाँ पर गुणा में है तो इधर आएगा तो भागा में हो जाएगा बराबर m square. तो इस कंडीशन में देखिए कि जो q है, इस कंडीशन में q square को 5 विभाजित कर रहा है। इस कंडीशन में देखिए q square को 5 क्या कर रहा है, इसको विभाजित कर रहा है। तो q square को 5 विभाजित कर रहे हैं, लिखेंगे चूंकि q square को, या सीधे ऐसे लिख देंगे, चूंकि 5 कामा क्यू स्क्वायर को विभाजित करता है, क्यू स्क्वायर को विभाजित करता है, विभाजित करता है। तो जब 5 क्यू स्क्वायर को विभाजित करता है तो इसलिए 5 क्यू को भी विभाजित करेगा। देखिए क्यू स्क्वायर को 5 विभाजित कर रहा है तो इसलिए 5 क्यू को भी विभाजित करेगा, विभाजित करेगा। अब थोड़ा सा इसको देख लेते हैं वीडियो में आ रहा है कि नहीं अच्छी तरह से। तो वीडियो में आप लोग का आ रहा है, थोड़ा सा अच्छी तरह और कर लेते हैं कि आप लोग को अच्छी तरह दिखाई दे। तो उम्मीद है कि आप लोग को दिखाई दे रहा होगा। तो देखिए 5 क्यू को विभाजित करेगा। तो अब यहाँ पे देखिए इसे मान लेते हैं यहाँ वाले को, इस वाले कथन को, इस कथन को 2 मान लेते हैं, इस कथन को 3 मान लेते हैं, इस कथन को 2 मान लेते हैं, इस कथन को 3। तो देखिए 5p को भी विभाजित कर रहा है और यही 5 जो है q को भी विभाजित कर रहा है। तो इसका p और q दोनों के दोनों 5 से विभाजित हो जा रहे हैं। तो लिखेंगे चूंकि दो समीकरण 2 और 3 से, या कथन 2 और 3 से, चूंकि कथन 2 व 3 से, कथन 2 व कथन 3 से, कथन 2 व कथन 3 से P और Q, P और Q 5 से विभाज्य है, P और Q 5 से विभाज्य है, 5 से विभाज्य है, इसलिए P और Q सह अभाज्य संख्या नहीं होगी। लेकिन यहाँ बोला गया था P और Q सह अभाज्य है, लेकिन यहाँ P सह अभाज्य कब होता है, जब उसका केवल एक गुणनखंड होते तब। तो P और Q का केवल एक गुणनखंड यदि केवल एक रहता, बस केवल एक से ही विभाजित होता तो वह सह अभाज्य होता। लेकिन यहाँ देख रहे हैं कि P और Q एक से तो कंफर्म विभाजित होंगे, एक से तो सभी संख्याएं विभाजित होती हैं, तो एक तो गुणनखंड पहले से ही था, अब एक गुणनखंड और मिल गया, 5 से भी विभाजित हो जा रहा है, तो इसका मतलब कि इसलिए P और Q सह अभाज्य नहीं होंगे, सह अभाज्य नहीं होंगे। तो P और Q सह अभाज्य नहीं होंगे, तो इसलिए हमारा जो जब P और Q सह अभाज्य नहीं होगा तो P और Q सह अभाज्य नहीं होगा, तो इसका मतलब कि यह परिमेय नहीं होगा, तो इसलिए हमारा माना गया कथन क्या है, गलत है। इसलिए हमारा, इसलिए या ऐसे भी सकते हैं, इसलिए कड़ी में 5 परिमेय संख्या नहीं होगी, इसलिए कड़ी में 5 परिमेय संख्या नहीं होगी, इसलिए कड़ी में 5 परिमेय संख्या नहीं होगी। जब कड़ी में 5 परिमेय संख्या नहीं होगी तो इसलिए कड़ी में 5 अपरिमेय संख्या होगा। इसलिए कड़ी में 5, अब जब कोई संख्या परिमेय नहीं होगा तो क्या होगा, तब अपरिमेय में चला जाएगा। इसलिए कड़ी में 5 एक, इसलिए कड़ी में 5 अपरिमेय संख्या होगा, अपरिमेय संख्या होगा। और हमको यही सिद्ध करना था तो सिद्ध हो गया, आपका प्रूफ हो गया। तो इतना करेंगे तब जाकर आपको यह सवाल 2 नंबर का आता है, तो 2 नंबर अच्छी तरह से आप लोग को क्लियर हो जाएगा। अब उसके बाद यदि यही बोल देता है कि कड़ी में 3, उम्मीद है कि आप लोग को यह समझ में आ गया होगा, और ये नहीं समझ में आया होगा तो इसको एक बार और देख लीजिएगा, अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। यदि यही बोल दे कि सिद्ध कीजिए कि कड़ी में 3 एक अपरिमेय संख्या है, तो यहाँ क्या लिख देंगे, कड़ी में 3 लिख देंगे। यहाँ भी कितना लिख देंगे, कड़ी में 3 लिख देंगे। और यहाँ पर कड़ी में 3 का वर्ग कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा। और यहाँ पर आपका भी क्या हो जाएगा, 3 हो जाएगा। और यहाँ इन दोनों जगह भी क्या हो जाएगा आपका, 3 हो जाएगा, यहाँ भी 3 हो जाएगा। और यहाँ पर जो 25 हो गया है, यहाँ 3 लिखेंगे तो 3 लिखेंगे तो 3 का वर्ग कितना हो जाएगा, 3 तो लिखे 9 हो जाएगा। और यहाँ पर 3 का भागा दिया जाएगा, तो 3 से 3 तो लिखे 9, 3 बार में कटेगा। और फिर यहाँ भी कितना हो जाएगा आपका, 3 हो जाएगा। मतलब हर जगह जहां जहां 5 था वहां वहां 3 हो जाएगा। और यहाँ खाली बस आपका 25 हो गया था तो वहां पर उसका वर्ग 3 का वर्ग 9 हो जाएगा। तो यहाँ भी आपका कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा, 3 हो जाएगा।
अब उसके बाद यहाँ भी, यहाँ भी और यहाँ भी, हर जगह 3 हो जाएगा। तो सिद्ध कीजिए कि कड़ी में 3 एक अपरिमेय संख्या। देखिए उसी सवाल पर यह पूरा लग गया। क्या हुआ, बस जहां जहां 5 था वहां वहां 3 लिख दिए हैं, और जहां 25 हो गया था, 5 का स्क्वायर 25 था, वहां पर 3 का स्क्वायर 9 लिख दिए हैं। तो सिद्ध कीजिए कि कड़ी में 3 एक अपरिमेय संख्या, वो भी सॉल्व हो गया। और यदि इसी तरह आपको बोल दे कि सिद्ध कीजिए कि कड़ी में 2 एक अपरिमेय संख्या है, <coughs> सिद्ध कीजिए कि कड़ी में 2 एक अपरिमेय संख्या है, तो जहां जहां 3 है वहां वहां 2 लिख देंगे, यहाँ 2 लिखेंगे, यहाँ 2 लिखेंगे, यहाँ 2 लिखेंगे, यहाँ 2 लिखेंगे, यहाँ भी और यहाँ भी, और यहाँ 2 का 2 लिखेंगे और यहाँ 2 का वर्ग 4 हो जाएगा, बाकी हर जगह 2 ही रहेगा। तो यहाँ लास्ट में लिखेंगे कड़ी में 2 एक अपरिमेय संख्या होगा। तो उम्मीद है कि आप लोग इस कॉन्सेप्ट के जरिए जितना भी अपरिमेय संख्या देगा उसको आप लोग आराम से सिद्ध कर सकते हैं। लेकिन आप ऐसा कभी कभी दे दे। दूसरा सवाल देखिए थोड़ा सा, दूसरा सवाल क्या बोले कि सिद्ध कीजिए कि 3 + 2 कड़ी में 5 एक अपरिमेय संख्या। इसमें देखिए 3 क्या है आपका परिमेय था, अलग अलग देखा जाए तो या परिमेय है या 2 भी परिमेय था, लेकिन कड़ी में 5 क्या है अपरिमेय है। इसमें सब के सब कनेक्ट हैं। जब परिमेय और अपरिमेय दोनों कनेक्ट हो जाता है, चाहे जोड़ के माध्यम से, चाहे घटाना, चाहे गुणा, चाहे भाग के माध्यम से, तो ऐसे कंडीशन में वो क्या हो जाता है, तो ऐसे कंडीशन में वो अपरिमेय हो जाता है। तो इसका यह अपरिमेय होगा, लेकिन हमको सिद्ध करना है। तो आप कैसे इसको सिद्ध करेंगे, तो ऐसे सवाल को सिद्ध करने के लिए देखिए क्या करते हैं, इसी कॉन्सेप्ट का प्रयोग करेंगे। बस यहाँ पर लास्ट में एक लाइन बढ़ा देंगे, काम बन जाएगा, ये सवाल भी लग जाएगा। जब सवाल में प्लस या माइनस या गुणा या भागा लगा के दे देता है सवाल, तो ऐसे कंडीशन में क्या करते हैं कि हम लोग करड़ी वाले को फोकस करते हैं, हम लोग करड़ी वाले को लेकर चलते हैं और लास्ट में बस एक लाइन बढ़ा देते हैं, काम बन जाता है। तो उससे हमको सिद्ध करना है कि 3 + 2 कड़ी में 5 एक अपरिमेय संख्या है। कैसे सिद्ध करेंगे, तो करड़ी में 5 को लेकर चलेंगे, जो करड़ी में संख्या है उसको लेकर चलेंगे। तो मान लेंगे माना करड़ी में 5 एक अपरिमेय संख्या है, और बाकी जैसे करते हैं, अब जब इसको लेकर चलेंगे, माना करड़ी में 5 एक अपरिमेय संख्या, जो करड़ी में संख्या रहेगा उसी को लेकर चलते हैं, और जब उसको लेकर चलेंगे तो जैसे सिद्ध करते थे वैसे सिद्ध करेंगे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, 5 हो जाएगा, यहाँ पे यहाँ आपका वही रहेगा, यहाँ पर भी 5 हो जाएगा, 3 5 हो जाएगा, और यहाँ भी 5 हो जाएगा। इन दोनों जगह भी आपका क्या हो जाएगा, 5 हो जाएगा, जो कि पहले से ही था। तो इन दोनों जगह भी 5 हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका 5 हो जाएगा, और यहाँ 25 हो जाएगा, और यहाँ पर आपका 5 होगा, काट देंगे 5 बार में कटेगा, और यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, 5 आ जाएगा, 5 आ जाएगा, ठीक। और यहाँ भी कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा, यहाँ भी 5 हो जाएगा, यहाँ भी 5 हो जाएगा। इस सवाल के लिए दूसरे सवाल के लिए बता रहे हैं, तो दूसरे सवाल में जो करड़ी में संख्या रहेगा उसको सिद्ध करना चालू कर देंगे। अब इतना तक तो कर ही लेंगे क्योंकि इसको पहले भी बताया गया है। तो जब इतना कर लेंगे तो आप जब इसके साथ प्लस या देखिए यहाँ पर गुणा भी लगा है, प्लस या गुणा या माइनस या कुछ भी लगा होता है, तो बस उसके लिए बस एक लाइन बढ़ाते हैं। क्या बढ़ाते हैं कि हम जानते हैं कि, हम जानते हैं कि किसी भी परिमेय संख्या के साथ, किसी भी परिमेय संख्या के साथ, किसी भी परिमेय संख्या के साथ किसी अपरिमेय संख्या को, किसी अपरिमेय संख्या को, किसी अपरिमेय संख्या को जोड़ा जाए या घटाया जाए, जोड़ा जाए या घटाया जाए या गुणा किया जाए या गुणा किया जाए या भाग किया जाए या भाग किया जाए तो परिणाम हमेशा अपरिमेय संख्या मिलता है। परिणाम हमेशा अपरिमेय संख्या मिलता है। परिणाम हमेशा अपरिमेय संख्या मिलता है। यही लाइन बस बढ़ाना है कि हम जानते हैं कि किसी परिमेय संख्या के साथ किसी अपरिमेय संख्या को जोड़ा जाए या घटाया जाए या गुणा किया जाए या भाग किया जाए तो परिणाम हमेशा अपरिमेय संख्या प्राप्त होता है। इसलिए यह लाइन बढ़ाने के बाद इसलिए जो सिद्ध करना था उसको लिखकर लिख रहे हैं कि यह अपरिमेय संख्या है। क्या सिद्ध करना है? तो इसलिए 3 + 2 करड़ी में 5 एक अपरिमेय संख्या है। इसलिए 3 + 2 करड़ी में 5 एक अपरिमेय संख्या है। यहाँ पर प्रूफ लिख देंगे। तो उम्मीद है कि आप लोग को ऐसे सवाल को भी इसी तरीका से लगा देंगे, बस यही एक लाइन बढ़ाकर। जब इसके साथ प्लस या माइनस या गुणा या भाग के साथ ऐसा कंडीशन आए सवाल में तो क्या करते हैं कि बस इतना बढ़ाकर बस यही लाइन लिख देंगे, जो दिया रहेगा उसको अपरिमेय संख्या लिखकर प्रूफ लिख देंगे। बाकी ऐसे चलेंगे, किसको लेके चलेंगे, जो करड़ी में संख्या रहेगा उसको लेकर ऐसे सॉल्व कर लेंगे और उसके बाद एक लाइन बढ़ाकर जो रहेगा उसको लिखकर प्रूफ लिख देंगे और यहाँ प्रूफ न लिखकर यहाँ लिखेंगे, यहाँ से प्रूफ हटा दिया जाएगा। तो उम्मीद है कि आप लोग को अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। तो अब इसी तरह जो तीसरा सवाल था, तीसरा सवाल में आपका 3 सवाल है, उसमें बोल दिया कि 1 बटा कड़ी में 2 को सिद्ध करना है कि अपरिमेय संख्या है, या 7 कड़ी में 5 को सिद्ध करना है, या 6 प्लस कड़ी में 2। या तीसरा का पहला सवाल है, या तीसरा का दूसरा सवाल है, या तीसरा का तीसरा सवाल है। इसमें बोला कि सिद्ध कीजिए कि 1 बटा कड़ी में 2 अपरिमेय संख्या है, या 7 कड़ी में 5 एक अपरिमेय संख्या है, या 6 प्लस कड़ी में 2 एक क्या है, अपरिमेय संख्या था। ऐसे कंडीशन के सवाल को सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, तो जैसे इसको सॉल्व करना होगा तो हम कड़ी में 2 को यहाँ लिख लेंगे, माना कड़ी में 2 एक अपरिमेय संख्या है। अब यहाँ जहाँ जहाँ 5 वहाँ वहाँ 2 लिख देंगे, जहाँ 25 है वहाँ 2 का वर्ग 4 लिख देंगे, यहाँ तक आएंगे, यहाँ तक करने के बाद लिखेंगे हम जानते हैं कि किसी परिमेय संख्या के साथ किसी अपरिमेय संख्या को जोड़ा जाए, घटाया जाए या गुणा किया जाए या भाग किया जाए तो परिणाम हमेशा अपरिमेय संख्या प्राप्त होता है। इसलिए अब यहाँ पर क्या लिखेंगे, तो यहाँ पर जो सवाल है वो लिख दीजिए। तो इसलिए 1 बटा कड़ी में 2 क्या है, इसलिए 1 बटा कड़ी में 2 एक अपरिमेय संख्या प्रूफ है। तो उम्मीद है कि आप लोग को समझ में आ गया होगा। उसके बाद यदि अब इसको लगाना होगा तब, तो जैसे यहाँ कड़ी में 5 है तो कड़ी में 5 को, तो माना कड़ी में 5 एक परिमेय संख्या है, माना कड़ी में 5 एक परिमेय संख्या है, लेकर सॉल्व करेंगे ऐसे, यहाँ तक आएंगे और यहाँ आने के बाद यहाँ हिंदी लिखेंगे, हिंदी लिखने के बाद यहाँ क्या लिख देंगे 7, इसलिए 7 कड़ी में 5 एक अपरिमेय संख्या है। और उसी तरह जब इसको सॉल्व करना होगा तो जैसे यहाँ कड़ी में 2 है, हमेशा कड़ी वाले को लेकर चलेंगे, तो कड़ी में 2 है तो माना कड़ी में 2 एक परिमेय संख्या है। उसके बाद ऐसा सिद्ध कर लेंगे यहाँ तक सिद्ध करने के बाद यहाँ हिंदी लिखेंगे और हिंदी लिखने के बाद यहाँ क्या लिख देंगे कि इसलिए 6 प्लस कड़ी में 2, 6 प्लस कड़ी में 2 एक अपरिमेय संख्या है। तो उम्मीद है कि आप लोग इसी कॉन्सेप्ट के जरिए, मतलब इसी विधि के जरिए प्रश्नावली 1.3 के सभी सवाल को अच्छी तरह से क्लियर कर लेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। अब प्रश्नावली 1.4 को अगले वीडियो में आप लोग को अच्छी तरह से क्लियर कर दिया जाएगा और आप लोग पढ़ते रहिएगा और वीडियो को शेयर करते रहिएगा, और हो सके तो यदि सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Okay, thanks.